रहस्यमई जंगल का सफर, गुमशुदा नक्षा, 2024 की एक गर्मियों की शाम, भारत के एक छोटे से गाव में रहने वाला सहसी अनवेशक, कर्ण, अपने दादाजी की पुरानी चीजों के बीच एक पुराना नक्षा धूनता है, यह नक्षा एक रहस्यमई जंगल की ओर के साथ, इस जंगल की ओर एक रोमान्चक सफर पर निकलता है, जंगल के भीतर, जंगल में कदम रखते ही तीनों दोस्तों को असास होता है कि यह साधारन जंगल नहीं है, यहां की हवा में कुछ अलग ही रहस्य छुपा हुआ है, घने पेड, अनजान, जीव, जन्तु, और गहरी घाटियां उनके रास्ते को कठिन बना देती है, जंगल की गहरायों में एक अद्रिश्य शक्ती महसूस होती है, जो उन्हें आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करती है, प्राचीन सभ्यता के निशान, जैसे जैसे वे जंगल की गहरायों में आगे बढ़ते हैं, उ अगर, हर कदम पर उन्हें नई चुनोतियों और पहेलियों का सामना करना पड़ता है, जिन्हें सुलजह करी वे अपने सफर को जारी रख सकते हैं, खजाने का रहैस्य, आखिरकार, तीनों दोस्त उस जगह पर पहुँचते हैं, जहां खजाना चुपा हुआ है, ये खजा का पूरा इस्तेमाल करना पड़ता है, वापसी का संघर्ष, खजाने के साथ वापस लोटना उनके लिए सबसे बड़ी चुनोती साबित होती है, जंगल की अद्रिश्य शक्ती अब और भी अधिक सक्रिय हो चुकी होती है, और उन्हें हर कदम पर जान का खत्रा होता है, अ प्राचीन खजानों की खोज के साथ साहस और दोस्ती की असली ताकत को उजागर किया गया है, ये कहानी पाठकों को जंगल की गहरायों में छिपे अंजाने खजानों और अद्बुत रहस्यों की दुनिया में ले जाती है